डोंगरी की एक बरसाती में रहने वाला आज यहाँ आया है मुंबई बेचने। बदले में कुछ तो चाहता होगा।
मांडवा।
अब सुन, गौर से सुन। बात यह है कांचा कि मुझे तेरी शक्ल ही पसंद नहीं आई। इसमें तेरी बदसूरती का कोई कसूर नहीं है। बदसूरत मैंने बहुत देखे हैं, लेकिन तेरी शक्ल से घिन टपकती है, घिन। और दूसरा, धंधा बराबरी वालों में होता है।
hrithik roshan, प्रियंका चोपड़ा, rishi kapoor और संजय दत्त अभिनीत फिल्म अग्निपथ साल 2012 में रिलीज़ हुई थी। फिल्म को 1989 में amitabh bachchan, mithun चक्रवर्ती और माधवी अभिनीत और मुकुल आनंद द्वारा निर्देशित फिल्म अग्निपथ के रीमेक के रूप में प्रेजेंट किया गया था, लेकिन फिल्म की कहानी और कैरेक्टर्स में भारी बदलाव किया गया। इस फिल्म में ड्रग तस्करी को एक थीम के तौर पर फिल्माया गया था। इस फिल्म में विजय चौहान के पिता के मृत्यु का कारण पुराने अग्निपथ से बिल्कुल अलग था और पुराने अग्निपथ में mithun चक्रवर्ती द्वारा निभाया गया कृष्णन अय्यर नारियल पानीवाला का किरदार इस नए अग्निपथ फिल्म में था ही नहीं। न्यू अग्निपथ में रऊफ लाला नाम का एक नया नेगेटिव किरदार को दिखाया गया, जिस किरदार को rishi kapoor ने अंजाम दिया था, जबकि नए अग्निपथ की पृष्ठभूमि और मूल कथानक पुराने अग्निपथ जैसा ही था। इस फिल्म का कथानक और चरित्र पूरी तरह से अलग था। हालांकि पुराने अग्निपथ के बैकग्राउंड म्यूजिक को इस नए अग्निपथ के बैकग्राउंड के रूप में भी इस्तेमाल किया गया। फिल्म के निर्माता करण जौहर ने एक इंटरव्यू में कहा कि उनके पिता यश जौहर की amitabh bachchan और mithun चक्रवर्ती अभिनीत फिल्म अग्निपथ को Bollywood में एक कल्ट क्लासिक फिल्म माना जाता है, लेकिन बॉक्स ऑफिस के आंकड़ों के अनुसार कॉमर्शियल रूप से बहुत सफल फिल्म ये नहीं थी, इसलिए वो खुद इस फिल्म को एक अलग तरीके से, एक अलग ढांचे से और अलग ट्रीटमेंट से बनाना चाहते थे। अग्निपथ करण जौहर की एकमात्र एक्शन ड्रामा जेनर की फिल्म थी। करण जौहर एक सॉफ्ट रोमांटिक फिल्म निर्माता के रूप में ही Bollywood में जाने जाते हैं। रिलीज होने से पहले फिल्म के प्रमोशन में संजय दत्त के खतरनाक लुक और चेहरे दर्शकों के बीच काफ़ी क्यूरियोसिटी पैदा की और दर्शकों का ध्यान आकर्षित किया। लेकिन फिल्म रिलीज होने के बाद ऋषि कपूर द्वारा निभाए गए रऊफ लाला नाम के नेगेटिव कैरेक्टर दर्शकों के आकर्षण का केंद्र बन गया। रऊफ लाला ऋषि कपूर द्वारा निभाया गया पहले विलेन का कैरेक्टर था। ऋषि कपूर इस रोल में काम करने के लिए पहले राजी नहीं हुए थे, हिचकिचा रहे थे और संशय में थे। लेकिन फिल्म रिलीज के बाद ऋषि कपूर द्वारा निभाई गई रऊफ लाला ने फिल्म के अन्य सभी कैरेक्टर्स पर भारी पड़ गया और दर्शकों और फिल्म समीक्षकों को द्वारा बहुत सराहा भी गया। इससे पहले अपने 38 साल के फिल्मी करियर में ऋषि कपूर ने कभी विलेन के रूप में काम ही नहीं किया था, लेकिन फिल्म के प्रोड्यूसर करण जौहर और डायरेक्टर करण मल्होत्रा ने ऋषि कपूर को रोल करने का हौसला दिया, उन्हें कन्विंस किया। उन दोनों ने ऋषि कपूर से कहा कि ऋषि कपूर ही इस किरदार को शानदार ढंग से निभा पाएंगे और सच में ऐसा ही हुआ। लेकिन फिर भी एक अनचाही वजह से ऋषि कपूर फिल्म से हटना चाहते थे। अभिनेत्री दीपिका पादुकोण ने करण जौहर द्वारा निर्देशित एक टीवी टॉक शो में काफ़ी विवादित बयान ऋषि कपूर के बेटे रणधीर कपूर के बारे में दे दिए थे, जिसे लेकर ऋषि कपूर काफ़ी नाराज़ हुए। करण जौहर ने बाद में इस मामले को लेकर ऋषि कपूर से बातचीत कर विवाद को ख़त्म किया और प्रॉब्लम को सॉल्व किया। क्योंकि amitabh bachchan ने 1989 में बनी पुरानी अग्निपथ फिल्म में हीरो की भूमिका निभाई थी, इसलिए जब नई अग्निपथ फिल्म की अनाउंसमेंट की गई तो उनके बेटे अभिषेक बच्चन को उम्मीद थी कि फिल्म में उन्हें विजय चौहान की भूमिका की पेशकश की जाएगी। अभिषेक ने फिल्म के निर्देशक से भी बात की, लेकिन निर्माता ने hrithik roshan को ये रोल ऑफर किया। साल 2011 में जब hrithik roshan को अग्निपथ फिल्म का ऑफर मिला तो वो उन दिनों फिल्म जिंदगी ना मिलेगी दोबारा के शूटिंग में व्यस्त थे। फिल्म के निर्देशक करण मल्होत्रा ने कहा कि फिल्म की स्क्रिप्ट hrithik roshan को ध्यान में रखकर ही लिखी गई थी और निर्माता करण जौहर का ये कहना था कि उन्होंने hrithik roshan को इसलिए फिल्म अग्निपथ में कास्ट किया क्योंकि hrithik roshan के स्टार वैल्यू अभिषेक बच्चन के मुकाबले उन दिनों बहुत अधिक था। करण जौहर की अग्निपथ उनके पिता यश जौहर की अग्निपथ के मुकाबले कॉमर्शियली अधिक सफल या ज़्यादा सक्सेसफुल साबित हुई थी और ये फिल्म आज भी काफ़ी लोकप्रिय है।